दोस्तों बात करें तो एक जंग चलती रहती है कंप्यूटर के अंदर PC vs Mac की, लेकिन बेस्ट चीज है ना अभी तक हम लोग पता नहीं पाए। लेकिन आज इस video में ना मैं अपना एक रियल एक्सपीरियंस शेयर करने वाला हूं windows और mac दोनों का, क्योंकि देखा तो पिछले काफी लंबे समय से windows यूज करो, अलग अलग कंप्यूटर यूज करें, मल्टीपल लैपटॉप्स यूज करें और windows 10 के जितने भी लेटेस्ट वर्जन, जितने भी अपडेट्स है ना, सबको टेस्ट किया हुआ है। और वही बात करें mac की, तो जो macbook pro M1 होता है ना, उसको भी मैं यूज कर रहा हूँ। M1 chip के साथ मेरा कैसा एक्सपीरियंस रहा पिछले दो ढाई महीनों में, तो वो भी शेयर करने वाला हूं। यानी कि आज इस video में आपको जानने को मिलेगा windows और mac के रियल यूजर के लिए क्या प्रोज और कॉन्स है। और सच बात बताऊं, कुछ चीजों में windows काफी अच्छा है, कुछ में mac भी काफी अच्छा है, कुछ चीजों में windows खराब है, कुछ में mac भी खराब है, और कुछ चीजों तो ऐसी है जहां पे windows और mac दोनों ही खराब हो जाते हैं। तो video काफी इंटरेस्टिंग होने वाला है। अगर आप लोग को पसंद है तो प्लीज लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब क्यों नहीं करते हो यार, ऐसा कमाल का यूनिक कंटेंट अगर आपको देखना है तो सब्सक्राइब करो चैनल को। लेकिन सबसे पहले यहां पे बात करने वाला हूं यार, काफी लंबे समय से मैं windows user था और windows के साथ पता है सबसे अच्छी चीज मुझे क्या लगती थी, वो थी फ्लेक्सिबिलिटी। आप कभी भी उसके अंदर कुछ भी कर सकते हो, कोई भी हार्डवेयर ऐड कर सकते हो, कोई भी सॉफ्टवेयर इंस्टॉल कर सकते हो। और सबसे बड़ी चीज है कि windows देखा है तो अगर आप उसकी की के लिए पैसे नहीं दे रहे हो तब भी आप उसे फ्री में चला सकते हो। यस, और यहां तक कि windows के सॉफ्टवेयर के भी आप लोगों को मालूम है जुगाड़ इधर उधर से तो मिल ही जाते हैं। तो ये एक फैसिलिटी थी जो windows में मिलती थी और बहुत ही ज्यादा फ्लेक्सिबल चीज थी, यानी कि windows को आप अपने हर तरीके से यूज कर सकते हो और अपना फायदा उसके अंदर उठा सकते हो। ये सबसे इंटरेस्टिंग बात लगी थी और इसके लिए आपको कोई मोटा खर्चा करने की भी जरूरत नहीं पड़ती। तो देखा तो काफी एक अच्छा ऑपरेटिंग सिस्टम था, वहां पे बहुत सारे सॉफ्टवेयर्स मिलते थे, बहुत सारी एप्लीकेशंस मिलती थी, अलग अलग टाइप की चीजें कर सकते हो, अलग अलग चीजें डाउनलोड कर सकते हो। तो हाँ, काफी ज्यादा चीजें अच्छी थी वहां पे। और एक और अच्छी बात ये थी, अगर मैं कॉलेज स्टूडेंट पर्सपेक्टिव से देखूं तो वहां पे कंप्यूटर साइंस वाले के लिए जितनी भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस है, जितनी भी सारी मेजर चीजें, सबका सपोर्ट उसके अंदर अच्छे तरीके से देखने को मिलता है। Python, Android Studio, C, C plus plus, Java, सारी चीजों का सपोर्ट है। वही बात करें अगर कोई अकाउंटिंग करना चाहता है तो टैली और जो अकाउंटिंग का सॉफ्टवेयर है उसका भी अच्छा सपोर्ट देखने को मिलता है। वहीं किसी को अगर थ्री डी मॉडलिंग वगैरह करनी है, ऑटोकैड चलाना है तो वो भी इसके लिए अवेलेबल है। यानी कि सारी चीजों का एक बैलेंस चीज देखने को मिलती है और एक आम आदमी के लिए windows काफी सही हो जाता है। और सबसे अच्छी चीज ये रहती है कि उसके लिए आपको बहुत ही ज्यादा पैसा ये प्रीमियम पे करने की जरूरत नहीं है, बहुत ही सस्ते प्राइस के अंदर ले सकते हो। यहां तक कि उसके अंदर आपको टच स्क्रीन वगैरह देखने को मिलती है। तो हाँ, इसके साथ काफी सारे बेनिफिट्स वगैरह भी जुड़े थे। तो वही बात करें सिक्योरिटी की, तो जो windows की जो खुद की सिक्योरिटी होती है, जो windows के अंदर खुद जो बिल्ट इन एंटीवायरस होता है, उसकी परफॉर्मेंस भी काफी ज्यादा इंप्रूव हो गई है कि वो काफी सारे वायरसेस वगैरह को रोक सकता है। तो जी हाँ, ये कुछ चीजें थी जो windows के साथ आपको अच्छे तरीके से देखने को मिल रही थी।
और एक ईजी टू यूज एक्सपीरियंस था। लेकिन बात वही आ जाती है कि कहीं कहीं पे जो windows होता है ना उसको कई बार थोड़ा सा हार्डवेयर की रिक्वायरमेंट थोड़ी ज़्यादा पड़ जाती है। जैसे मान लीजिए आप गेम चला रहे हैं, windows को हम जानते हैं या pc हम जानते हैं gaming के लिए बहुत ही अच्छी चीज़ है, लेकिन बदले में आपके पास एक ग्राफिक कार्ड वाला कंप्यूटर भी होना चाहिए ताकि मतलब एक ऐसा हार्डवेयर हो जो gaming को अच्छे तरीके से झेल जाए। ऑपरेटिंग सिस्टम में pc में तो आप कर ही सकते हैं यार, ये एक चीज़ें रहती है। और यही चीज़ देखी है मैंने कि जो सस्ते लो एंड कंप्यूटर होते हैं ना वहाँ पे एक्सपीरियंस काफ़ी स्लो होता है, काफ़ी ज़्यादा स्मूथ देखने को नहीं मिलता। लेकिन जैसे जैसे आप थोड़ा सा प्रीमियम पे करते हो वहाँ पे एक्सपीरियंस इंप्रूव हो जाता है। जैसे बात करूँ बैटरी लाइफ का, बैटरी लाइफ सस्ते लैपटॉप्स में इतनी अच्छी नहीं है, लेकिन अभी जो इंटेल के जो लेटेस्ट इलेवन जनरेशन वाले प्रोसेसर मैंने अभी कुछ टेस्ट करे तो वहाँ पे बैटरी लाइफ में काफ़ी बड़ा एक इंप्रूवमेंट देखने को मिला है और काफ़ी इंटरेस्टिंग फीचर्स देखने को मिले कि एक बार में वेकअप हो जाता है, तो हाँ वो भी काफ़ी एक इंप्रूवमेंट है। ऐसे ही ए एम डी राइजन के साथ भी देखा तो जो परफॉर्मेंस में बम्प देखने को मिला है वो भी काफ़ी अच्छी चीज़ है यहाँ पे। तो सिंपल सा कहने का मतलब ये है कि अगर अच्छा एक्सपीरियंस भी चाहिए अगर windows में तो हाँ उसके लिए आपको खर्चा वगैरह भी करना पड़ता है, यानी कि ज़्यादा RAM, S S D, graphic card इनके ऊपर जाना पड़ेगा। अगर आपको टच स्क्रीन चाहिए तो उसके भी ऑप्शंस अवेलेबल होते हैं। लेकिन वही बात करें इसके कुछ नेगेटिव साइड्स भी होते हैं। windows एक ऐसी चीज़ है अगर आप उसे किसी भी तरीके से अगर यूज़ कर रहे हो तो कहीं ना कहीं कभी ना कभी उसमें कुछ ना कुछ प्रॉब्लम होनी है। मतलब आप महंगे से महंगा कंप्यूटर बना लो और उसके अंदर आपने windows pc रखा हुआ है तो कहीं ना कहीं कभी ना कभी कंपैटिबिलिटी के इश्यूज, ड्राइवर रिलेटेड इश्यूज होंगे। कई बार अपना कोई ज़रूरी काम करना चाहते हो तो windows अपडेट आपको परेशान कर देगा, कई बार आपको ड्राइवर अपडेट करना पड़ जाएगा, कई बार किसी सॉफ्टवेयर के अंदर कुछ करना पड़ जाएगा। तो चीज़ें कई बार इतनी ज़्यादा स्मूथ होती नहीं है। और मैंने देखा है दो ढाई साल अगर लगातार यूज़ कर लो windows को तो कहीं ना कहीं थोड़ी बहुत प्रॉब्लम्स वगैरह आने लगती है, कई बार हैंग होने लगता है। और इन सब चीज़ों को लास्ट में सॉल्व करने का सिर्फ एक ही ऑप्शन बचता है कि आपको फॉर्मेट करना पड़ेगा, आपको windows रीइंस्टॉल करनी पड़ेगी और उसके बाद दोबारा से आपको सारी चीज़ें रीस्टार्ट करनी पड़ेगी। और ये windows के साथ एक ऐसी प्रॉब्लम है जो पिछले काफ़ी लंबे समय के साथ है। मतलब कि windows एक ऐसी चीज़ है जो कि एक बार अगर स्मूथली चल रहा है तो काफ़ी लंबे समय तक चलता रहेगा, लेकिन जिस दिन उसने प्रॉब्लम देना शुरू किया उस दिन सर दर्द हो जाता है। अच्छी बात है कि windows के आपको ऑनलाइन बहुत सारे सॉल्यूशन, ट्यूटोरियल, बहुत सारी चीज़ें मिल जाती है जिससे आप उन्हें फिक्स कर सकते हो। तो हाँ ये एक ऐसी चीज़ है जहाँ पे जो windows है वो अभी भी लैक कर रहा है। स्टेबिलिटी के मामले में अभी भी वो उतना अच्छे तरीके से मैच्योर नहीं हो पाए क्योंकि बहुत सारे हार्डवेयर के अंदर उसे चल रहा है, और सिक्योरिटी भी कहीं ना कहीं देखा जाए तो अच्छी है लेकिन अभी भी उस लेवल की नहीं हो पाई है। वहीं बात करें mac की, mac के फ़ायदे ये है कि आपको एक स्टेबल एक्सपीरियंस देखने को मिलता है, ईजी टू यूज़ तो देखने को मिलता ही मिलता है, और आपको एक नया एक्सपीरियंस देखने को मिलता है ओवरऑल mac के अंदर। और mac की खास बात यह कि ये बिल्कुल अच्छे तरीके से काम करता है, और एक बार अगर आप mac की आदत डाल लो तो windows आपको थोड़ा सा ऐसा लगेगा कि थोड़ा सा अटक रहा है, उसमें इतना स्मूथ एक्सपीरियंस नहीं मिलता जब आपको mac के अंदर मिलता है। क्योंकि mac के अंदर बात की जाए तो हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर दोनों एक ही कंपनी बना रही है, एम वन चिप भी apple बनाती है, उसका सॉफ्टवेयर भी बना रही है, तो ओवरऑल जो एक्सपीरियंस होता है ना वो वो कंट्रोल कर सकते हैं। ये काफ़ी अच्छी चीज़ लगी यहाँ पे। यहाँ तक कि अगर आप mac में अगर आप ज़्यादा पैसा पे कर रहे हो, जो कि mac के लिए सबसे बड़ा कॉन हो जाता है, लेकिन बदले में आपको एक ओवरऑल एक्सपीरियंस अच्छा मिलता है। यानी कि अगर हम बात करें डिस्प्ले की, स्पीकर्स की, कीबोर्ड की, यहाँ तक बात करें ट्रैक पैड की, तो सबसे बेहतरीन जो ट्रैक पैड आपको देखने को मिलता है वो आपको mac या apple के कंप्यूटर्स में देखने को मिलता है। इसकी बराबर ये लोग नहीं कर पाए हैं। और एम वन चिप के बाद जो बैटरी में ऑप्टिमाइजेशन आया तो उसमें परफॉर्मेंस भी इंप्रूव हुई है, साथ ही साथ जो बैटरी लाइफ वो काफ़ी अच्छे तरीके से इंप्रूव हुई है। और सबसे अच्छी बात यह कि mac के लिए जो ऐप्स आती है जो ऑप्टिमाइज्ड है एम वन के लिए बहुत अच्छे तरीके से परफॉर्म करती हैं। कुछ ऐप्स है जो ऑप्टिमाइज नहीं तो उसके अंदर रोसेटा टू अच्छे से चलता है, तो उसके अंदर भी आपको अच्छी परफॉर्मेंस देखने को मिलती है, आपको पता ही नहीं चलेगा कि आप इंटेल वाला वर्जन यूज कर रहे हो कि नॉर्मल apple वाला वर्जन यूज कर रहे हो, एम वन वाला, इन सब में कोई फर्क देखने को नहीं मिलने वाला। लेकिन यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट बात यह हो जाती है कि जैसे आप थर्ड पार्टी या दूसरे ऐप्स में जाते हो तो यहाँ पे सिर्फ एक रिस्ट्रिक्शन सी आ जाती है। कहने का मतलब ये कि apple के अंदर आप वही चीज़ें कर सकते हो जो apple ने वहाँ पे अलाउ कर रखी है। अगर आपको बाहर से कोई एडिशनल सॉफ्टवेयर कुछ और इंटरेस्टिंग चीज़ें करनी है तो वो चीज़ें हो सकती है, लेकिन उसके लिए आपको दिमाग और बहुत सारी चीज़ें इधर उधर करनी पड़ेंगी। एग्जाम्पल बताता हूँ, एन टी एफ एस की अगर हार्ड ड्राइव अगर रीड करवानी है तो वो रीड हो जाती है, लेकिन उसके अंदर कुछ राइट करना है तो वो नहीं हो पाता। एक्सटर्नल हार्ड ड्राइव के साथ अभी भी ये प्रॉब्लम बनी हुई है यहाँ पे। इसके साथ ही बात करें तो काफ़ी सारे दूसरे सॉफ्टवेयर्स होते हैं वो यहाँ पे नॉर्मली इंस्टॉल नहीं होते। स्पेशली यहाँ पे मैं mac O S Big Sur और एम वन चिप के बारे में बात कर रहा हूँ। काफ़ी सारे सॉफ्टवेयर ऐसे जो इंस्टॉल करने से मना ही करते थे। एक बात बताऊँ आप लोगों को, क्या आप लोगों को मालूम है कि बिट टॉरेंट आप डायरेक्टली इंस्टॉल नहीं कर सकते, इसमें आपको जुगाड़ तुगाड़ तो कुछ करना ही पड़ता है। इस टाइप से काफ़ी सारी इन्होंने रिस्ट्रिक्शंस बना रखी हैं, जिसके मतलब फ़ायदे ये है कि उस apple के इकोसिस्टम में जो ऐप्स जो सारी चीज़ें आती है वो बहुत अच्छे तरीके से काम करेंगी, लेकिन उस apple के इकोसिस्टम के बाहर से अगर आप कोई चीज़ में डालना चाहो तो वहाँ पे कभी यार प्रॉब्लम्स आती है। तो यार जो वहाँ पे जो एक्सपीरियंस है यार वो इतना स्मूथ नहीं रहता। लेकिन वहीं बात करें ओवरऑल परफॉर्मेंस की, apple ने कोई सॉफ्टवेयर बनाया वो mac ओ एस भी चल रहा है, हार्डवेयर भी उसका, तो उस पर तो बहुत ही कमाल की परफॉर्मेंस मिलेगी, प्लस बैटरी लाइफ भी आपको अच्छी मिलेगी। यहाँ पे एक फ़ायदा रहता है। इसके साथ ही आपको एक कंसिस्टेंसी देखने को मिलती है अक्रॉस द बोर्ड, यानी कि mac ओ एस के अंदर आप कोई सा भी कंप्यूटर कोई भी यूज़ कर लो, आपको एग्जैक्ट सेम एक्सपीरियंस देखने को मिलेगा हर जगह। तो यार यहाँ पे उन्होंने ये भी काफ़ी अच्छा काम किया है। वहीं बात करें यहाँ पे स्टेबिलिटी और सिक्योरिटी के अंदर भी, स्टेबिलिटी के अंदर मैं बोलना चाहूँगा 99% स्टेबल रहता है, लेकिन महीने में एक दो बार कहीं ना कहीं थोड़ी बहुत दिक्कतें आती है, लेकिन वो कोई ऐसी कोई बड़ी मेजर प्रॉब्लम नहीं होती जिसे आप सॉल्व नहीं कर सकते। एक सिंपल रीस्टार्ट से चीज़ सॉल्व हो सकती है। इवन बात करें सिक्योरिटी की, सिक्योरिटी के मामले में Mac O S far ahead from Windows. यहाँ पे हार्डवेयर लेवल की सिक्योरिटी, सॉफ्टवेयर लेवल की अलग अलग प्रोटेक्शन लगी हुई है, जो कि काफ़ी अच्छा हो जाता है। तो अगर कोई बहुत ही ज़्यादा सिक्योर काम कर रहा है उसके लिए काफ़ी अच्छा है। लेकिन जैसी ही हमारे नॉर्मल यूज़ के लिए कि लोगों को जब अलग अलग सॉफ्टवेयर यूज़ करने पड़ते हैं वहाँ पे प्रॉब्लम है। काफ़ी सारे सॉफ्टवेयर है जो mac के साथ बहुत ही अच्छे तरीके से चलते हैं, वो apple के आते हैं और apple के जो पार्टनर्स हैं उनके सॉफ्टवेयर है। लेकिन जैसे हम दूसरे सॉफ्टवेयर के पास जाए, काफ़ी सारे अकाउंटिंग, टैली वगैरह वो यहाँ पे काम नहीं करते। काफ़ी सारी बात कर तो काफ़ी सारी जुगाड़े आप windows के अंदर कर सकते हो, वो सारी जुगाड़े यहाँ पे mac के अंदर करना मतलब हो सकता है, लेकिन it's very difficult right now.
और एक और बात यह कि काफ़ी सारे जो प्रोग्रामिंग लैंग्वेज, किसी को प्रोग्रामिंग वगैरह करनी है तो बेसिक सारी चीज़ें चल जाती है, लेकिन सारी चीज़ों का जो सपोर्ट है यहाँ पे नहीं आया। अगर किसी को apple में रह के apple के इकोसिस्टम के लिए चीज़ें या ऐप्स वगैरह डेवलप करनी है, वो डेवलपर यहाँ पे यूज़ कर सकता है। लेकिन अगर आपको एंड्रॉयड स्टूडियो चला के एंड्रॉयड के लिए ऐप डेवलप करनी है, ये बहुत डिफिकल्ट है अभी भी। ये सारी चीज़ें आने वाले समय में सॉल्व होगी, लेकिन अभी भी देखा जाए जो थर्ड पार्टी सॉफ्टवेयर, जो थर्ड पार्टी वाला काम होता है ना, वो अभी भी उतने अच्छे तरीके से यहाँ पे हो नहीं पा रहा है। इवन जहाँ पे हम बात की जाते हैं mac रॉक सॉलिड स्टेबल होता है, बिल्कुल होता है, 99% बहुत ही ज़्यादा स्टेबल रहता है, लेकिन कई बार छोटी मोटी प्रॉब्लम्स आने लगती है, कई बार टच बार या कोई भी फ्रीज हो गया या कोई भी ऐसा इशू आ गया, तो देखा है तो उसको सॉल्व करने का सबसे सिंपल तरीका रहता है कंप्यूटर को रीस्टार्ट कर लो। जैसे ही आपने mac को रीस्टार्ट कर लिया, आपकी 99.99% जो प्रॉब्लम्स है वो सॉल्व हो जाएंगी। तो एक अच्छी चीज़ है। ऊपर से अपडेट्स भी लोग काफ़ी अच्छे तरीके से पुश करते हैं, जिसमें नए फीचर्स भी ऐड हो जाते हैं, प्लस जो सिक्योरिटी होती है, जो बग्स होते हैं वो भी अब इंप्रूव हो रहे हैं। तो हाँ, यहाँ पे देखा जाए तो अक्रॉस द बोर्ड आपने काफ़ी अच्छे तरीके से काम किया है। लेकिन बस मैं ये बोलना चाहूँगा कि mac के साथ अच्छी बात है कि अगर आप apple के सारे डिवाइसेस यूज़ करते हो, जैसे iphone भी अगर यूज़ करते हो तो mac काफ़ी अच्छा एयर ड्रॉप का यूज़ करके बहुत अच्छे तरीके से फाइलें वगैरह ट्रांसफर कर सकते हो। वहीं एंड्रॉयड के लिए आपको केबल कनेक्ट करनी पड़ेगी और एंड्रॉयड के लिए मतलब कॉपी करने के लिए भी आपको एडिशनल एक सॉफ्टवेयर डाउनलोड करना पड़ता है, उसके बाद ये सारी चीज़ें पॉसिबल है। तो हाँ, रिस्ट्रिक्शंस भी लगी हुई हैं, लेकिन देखा जाए तो उसके साथ उसके अलग फायदे भी जुड़े हुए हैं। तो दोनों के बीच में एक अलग डिफरेंस है, यानी कि दोनों की एक अलग दुनिया बनी हुई है और दोनों अपनी अपनी दुनिया के अंदर काफी सही है। एक क्विक रिकैप यहाँ पे ले लेना चाहूंगा मैं, जैसे कि दोनों को सेटअप करना काफी ज्यादा आसान है। mac को देखा जाए तो कोई ज्यादा दिमाग लगाना नहीं पड़ता, ऑटोमेटिकली सेटअप हो जाता है। windows देखा तो आप किसी भी कंप्यूटर में बहुत ही आसान तरीके से पेन ड्राइव से इंस्टॉल भी कर सकते हो। वही बात करें सिक्योरिटी की, बात करें mac के अंदर आपको बेसिकली टच आईडी होता है, फिंगरप्रिंट स्कैनिंग वो है, लेकिन windows के अंदर देखा तो सिक्योरिटी के जो इंप्रूवमेंट्स वो काफी ज्यादा हुए। फेस अनलॉक जैसा फीचर जो iphone में देखने को मिलता है वो आपको काफी सारे windows के Laptop में वहां देख चुका हूं मैं। इसके साथ ही सबसे बड़ी चीज है हार्डवेयर चॉइस की, आपको मल्टीपल हार्डवेयर मिल जाएंगे, आपको 4K OLED display, dual display वाली चीजें, multiple laptop, multiple hardware, multiple gaming setups, काफी सारी चीजें देखने को मिल जाएंगी। mac के साथ प्रॉब्लम है कि बहुत ही ज्यादा लिमिटेड हार्डवेयर है और हार्डवेयर की कीमत सच में काफी ज्यादा होती है। और मैं खुद बोलना चाहूंगा कि Mac is seriously over priced, वो जितना भी चार्ज कर रहे हो उसका वो बहुत ज्यादा प्रीमियम चार्ज करती है apple, लेकिन फिर भी हम उसे एक्सपेंसिव भी कह सकते हैं और उसे ओवर प्राइस भी कह सकते हैं। इसके साथ ही बात करें जो ऐप्स जो इंक्लूडेड आती है, तो windows में भी कुछ ऐप्स आपको प्री इंस्टॉल मिलते हैं, कुछ mac के अंदर भी मिलते हैं, लेकिन apple और जो mac के अंदर जो इंस्टॉल ऐप्स होती है प्री इंस्टॉल, उनके अंदर जो फीचर जो एक्सपीरियंस रहता है वो अलग ही लेवल का रहता है। windows अभी भी उस लेवल को अचीव नहीं कर पाए। थर्ड पार्टी ऐप्स के बारे में बात करें, दोनों अवेलेबल है, लेकिन थर्ड पार्टी ऐप्स के लिए आज भी जो microsoft windows है वो काफी ज्यादा रिकमेंडेबल है। यहाँ पे अगर मैं बात करूं इंटरफेस कस्टमाइजेशन वगैरह के फीचर की, windows में आप बहुत सारी चीजें कस्टमाइज कर सकते हो थर्ड पार्टी प्लगइन थीम्स वगैरह से।
mac के अंदर भी कस्टमाइजेशन की चीजें, लेकिन वो आप अभी उतनी ज्यादा नहीं कर सकते। इसके साथ ही बात करें टच स्क्रीन वगैरह की, तो हाँ पेन टच स्क्रीन का सपोर्ट आज भी mac के अंदर नहीं है, वो ipad के अंदर है। windows के अंदर टू इन वन कन्वर्टेबल अलग अलग फॉर्म फैक्टर देखने को मिलता है, तो ये काफी एडवांटेज है वहां पे। अगर बात करें windows मैनेजमेंट वगैरह की, तो windows को मैनेज करना थोड़ा सा आसान है। यहाँ पे देखा तो शॉर्टकट्स भी थोड़ी स्मूथ है आपके windows के अंदर। mac के अंदर भी शॉर्टकट्स से आपको अलग चीजें देखने को मिलती है, लेकिन दोनों कंप्लीटली अलग दुनिया है और ओवरऑल दोनों में जो सिंप्लिसिटी है ना यहाँ पे windows के अंदर लगती है। mac के अंदर भी चीजें जो है ना वो आपको सीधे सीधे सामने की तरफ देखने को मिलती है। बेसिकली चीजें ऐसी है कि जैसा आपको एंड्रॉइड और iOS में जो डिफरेंस देखने को मिलता है ना, ठीक ठीक वहां से यहाँ पर भी है। इसके साथ ही बात करें सपोर्ट की, तो जो सपोर्ट है वहां पे apple प्रोवाइड करती है। तो देखा जाए तो आपको apple को ही कॉन्टेक्ट करना पड़ेगा mac के अंदर, तो वो एक नेगेटिव कॉन है, क्योंकि अगर कोई थर्ड पार्टी रिपेयर वगैरह करवाना है तो काफी ज्यादा महंगा पड़ जाता है और इतना ईजिली अवेलेबल नहीं होता। windows के अंदर जो सपोर्ट है, चाहे आप वेबसाइट देख रहे हैं या फिर आपको ऑनलाइन ट्यूटोरियल मिल गया या फिर किसी दुकान में जाके ठीक करवाना, वो काफी ज्यादा आसान पड़ता है, काफी ज्यादा सस्ता पड़ता है। इसके साथ ही बात करें gaming के लिए, ऑब्वियसली जो windows है वो काफी बड़ा किंग निकल के आ जाता है यहाँ पे। लेकिन वहीं बात करें सिक्योरिटी के मामले में, डेफिनेटली mac आगे निकल जाता है। स्टेबिलिटी के मामले में बात करें तो वहां भी जो mac की स्टेबिलिटी है windows के comparison में ज्यादा है, windows को भी और स्टेबल होने की जरूरत है। तो देखा जाए तो ये ऑपरेटिंग सिस्टम और mac और pc के बीच में डिफरेंस बताया मैंने, लेकिन एक इंपॉर्टेंट बात यहाँ पे बता देना चाहूंगा कि at the end of the day ये डिपेंड करता है कि आप कौन सा सॉफ्टवेयर कौन सा प्रोग्राम यूज कर रहे हो। देखो बात ये रहती है कि आप ऑपरेटिंग सिस्टम के अंदर या फिर किसी भी डिवाइस के अंदर काम कम करते हो, उसके अंदर जो सॉफ्टवेयर रहता है उसके अंदर आप ज्यादा रहते हो। जैसे ब्राउजर चलाना है तो आप क्रोम यूज करोगे और दोनों के अंदर ही क्रोम आपको देखने को मिलता है। लेकिन आपको ये देखना है कि आप डे टू डे बेसिस पे जो प्रोग्राम, जो सॉफ्टवेयर, जो एप्लीकेशन आप चलाने वाले हो, उसको सपोर्ट सबसे अच्छा किसमें देखने को मिल रहा है। अगर आप गेम खेलते हो या फिर स्टूडेंट हो तो आपको प्रोग्रामिंग या कोई ऐसा सॉफ्टवेयर यूज करना है जो windows के लिए ही अवेलेबल है तो आपको वहां पे windows यूज करना पड़ेगा। या फिर अगर आप mac यूज करते हो और वहां पे कुछ चीजें वहीं पे अवेलेबल है तो वहां पे आपको mac यूज करना पड़ेगा। इस तरीके से आपको एक डिसीजन लेना है, क्योंकि देखा तो ऑपरेटिंग सिस्टम का हम यूज यहाँ पे काफी कम करते हैं, लेकिन अंदर जो चीज होती है ना वहां पे जो यूज होता है वो काफी ज्यादा होता है। और लास्ट में एक और बात यह है कि यहाँ पे हार्डवेयर भी काफी ज्यादा जरूरी रहता है। पास में हमने देखा था windows के अंदर हार्डवेयर आपको थोड़ा सा ऊपर नीचे मिलता है, लेकिन अगर आप थोड़ा सा एक्स्ट्रा पे कर रहे हो, थोड़ा सा प्रीमियम दोगे तो वहां पर भी आपको बेहतरीन हार्डवेयर के आज के समय में ऑप्शन ज्यादा मौजूद है। लेकिन देखा तो windows के साथ फायदा है कि अगर आप ज्यादा प्रीमियम देना नहीं चाहते तो आपको काफी कम प्राइस के अंदर सस्ते में भी अच्छी चीजें अवेलेबल है। mac के साथ सबसे बड़ी चीज ये है कि अगर आपको उसे यूज करना है तो आपको apple का ही हार्डवेयर लेना पड़ेगा और उसकी कीमत सच बता रहा हूँ काफी ज्यादा हो जाती है। तो देखा जाए तो यहाँ पे दोनों यूज के दोनों ही काफी ज्यादा पसंद है, लेकिन देखा तो दोनों के साथ अपनी अपनी अलग अलग प्रॉब्लम जुड़ी हुई है।
आने वाले समय में इन सारी प्रॉब्लम्स को फिक्स करने की ज़रूरत है। और देखा जाए तो दोनों में से 100% परफेक्ट है ना आज भी कोई भी नहीं है। windows भी बहुत तेज़ी से ग्रो कर रहा है, काफ़ी सारी चीज़ें वो mac से इंस्पायर हो रहा है और mac भी अपनी जगह है ना काफ़ी तेज़ी से ग्रो हो रहा है। आने वाला फ्यूचर काफ़ी इंटरेस्टिंग होगा, फिर देखेंगे कि आने वाले फ्यूचर में आगे चल के कौन निकल पाता है। तो जी हाँ, ये सारी बातें होती है Mac वर्सेस pc की। एक Real User Experience बताने की कोशिश कर रहा था जो पिछले काफ़ी लंबे समय से मैंने खुद ने एक्सपीरियंस किया है और इवन mac यूज और windows दोनों को यूज करने के बाद मैं यहाँ पे आपको एक अपने एक ऑनेस्ट ओपिनियन यहाँ पे शेयर करने की कोशिश कर रहा था। तो वेल video अगर आप लोगों को पसंद है तो प्लीज लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। Thank you आपको video देखने के लिए। मैं आपसे नेक्स्ट वन के अंदर। Good bye.